नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Nai Umang में। तो इस वीडियो के बारे में हम बात करेंगे, अभी एक भर्ती आई हुई है UPPCL ARO यानी समीक्षा अधिकारी रिक्वायरमेंट 2020 आई हुई है अभी। उत्तर प्रदेश पावर कारपोरेशन लिमिटेड ने क्या है एआरओ की भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी किया है। और इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे कि इस भर्ती के लिए UPPCL ARO का सिलेबस, एग्जाम पैटर्न और सिलेक्शन प्रोसेस और सैलरी, इन चार चीज़ों के बारे में हम जानेंगे कि इसका क्या परीक्षा पैटर्न होगा, क्या इसकी सैलरी होगी, सिलेबस क्या होगा और सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की जानकारी। ये भर्ती अभी जारी हुई है हाल ही में, चौदह अगस्त को इसका नोटिफिकेशन आया था। और अभी हम जानेंगे UPPCL ARO syllabus and exam pattern जो अभी नया है अब की बार। तो सबसे पहले बात करते हैं UPPCL ARO रिक्वायरमेंट 2020 का संक्षिप्त विवरण यानी हाईलाइट्स के बारे में बात करें तो ऑर्गेनाइजेशन का नाम क्या आपका उत्तर प्रदेश पावर कारपोरेशन लिमिटेड यानी यूपीपीसीएल। पोस्ट का नाम असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर यानी एआरओ। नंबर ऑफ पोस्ट 16 है। नोटिफिकेशन डेट आपकी 14 अगस्त को इसका नोटिफिकेशन जारी हुआ। फिर अगर बात करें इसकी एप्लीकेशन स्टार्ट होंगे ऑनलाइन एप्लीकेशन वो होंगे नौ सितंबर से, लास्ट डेट आपकी उनतीस सितंबर होगी। अगर बात करें एग्जाम डेट की तो आपका अक्टूबर के लास्ट वीक में आपका इसका एग्जाम होगा। कैटेगरी क्या है आपकी आज, ये सिलेबस और एग्जाम पैटर्न की है। एप्लीकेशन मोड आपका ऑनलाइन होगा। सबसे पहले बात आती है आपकी उत्तर प्रदेश एआरओ सिलेक्शन प्रोड्यूसर यानी आपकी जो सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा UPPCL ARO का। तो क्या होगा इसमें, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा और टाइपिंग स्किल यानी आपका एक ऑनलाइन टेस्ट होगा और उसके बाद आपका एक टाइपिंग टेस्ट होगा हिंदी का, हिंदी में। तो ये आगे इससे विस्तृत रूप से जानेंगे सब। अब बात आती है आपकी UPPCL Assistant Review Officer exam pattern क्या होगा। तो इसमें तीन भाग हो गए। पहले भाग में क्या होगा आपका, इसमें होगा पहले भाग के प्रश्न D O E A C C O स्तर से संबंधित होंगे यानी आपका एक कंप्यूटर टेस्ट होगा, ये कंप्यूटर से संबंधित आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे इसमें। इस पेपर में पचास वस्तुनिष्ठ प्रकार और एमसीक्यू आधारित प्रश्न शामिल है। प्रत्येक गलत उत्तर के लिए क्या है, नेगेटिव मार्किंग होगी। नेगेटिव मार्किंग क्या आपकी एक बटे चार यानी पॉइंट पच्चीस क्या आपकी नेगेटिव मार्किंग होगी इसमें। उम्मीदवारों को भाग एक में कम से कम पचास प्रतिशत अंक लाना की आवश्यक है। अभ्यर्थियों को भाग एक के कंप्यूटर सेक्शन में कम से कम बीस अंक प्राप्त करने होंगे पास होने के लिए। फाइनल मेरिट लिस्ट में इसका कोई लेना देना नहीं होगा यानी इसके अंक नहीं जुड़ेंगे। अब बात आती है इसमें भाग दो की। तो भाग दो में क्या है, भाग दो में क्या परीक्षा, भाग दो परीक्षा के प्रश्न वस्तुनिष्ठ प्रकार के होंगे। लिखित परीक्षा के सभी प्रश्न वस्तुनिष्ठ प्रकार और एमसीक्यू आधारित होंगे। इस परीक्षा में नेगेटिव मार्किंग लागू होगी। प्रत्येक उत्तर के लिए एक बटा चार अंक का वो काटा जाएगा। अब बात करते हैं इसका परीक्षा वैसे होगा क्या, UP PC PCL ARO यानी समीक्षा अधिकारी का एग्जाम पैटर्न क्या होगा। तो ये आपका अब की बार नया एग्जाम पैटर्न है। इसमें नया एग्जाम पैटर्न क्या है, इसमें इसमें आएगा जनरल स्टडी के 20 क्वेश्चन आएंगे 20 नंबर के। फिर आएगा लॉजिकल नॉलेज आएगा इसमें 40 क्वेश्चन 40 नंबर के। फिर जनरल हिंदी बारह बारहवीं क्लास तक 70 क्वेश्चन आएंगे 70 नंबर के। फिर आएगा आपका जनरल इंग्लिश बारहवीं लेवल का 70 क्वेश्चन 70 नंबर के, और टोटल आपका 200 नंबर का पेपर होगा, 200 क्वेश्चन होंगे और 200 नंबर के आपको 200 में से आपको क्या मेरिट अंक से इसमें से आपकी क्या है मेरिट अंक में नंबर जोड़े जाएंगे इसके। अब बात आती है आपकी पार्ट तीन की। तो पार्ट तीन में क्या होगा, जिन उम्मीदवारों को भाग दो परीक्षा में योग्य घोषित किया जाएगा उन्हें हिंदी स्टेनोग्राफी और हिंदी अंग्रेजी टाइपिंग परीक्षा के लिए बुलाया जाएगा। रिक्ति की प्रस्तावित संख्या की कुल तीन बार उम्मीदवारों के भाग को भाग दो परीक्षा में अयोग्य घोषित किया जाएगा। परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए 80 वर्ड पर स्टेनोग्राफी की गति की आवश्यकता है। वैसे आपसे क्या है, हिंदी में आपसे 30 वर्ड पर मिनट के हिसाब से आपको क्या है टाइपिंग करनी है। अब बात करते हैं स्टेनोग्राफी टेस्ट और टाइपिंग टेस्ट के बारे में। तो इसमें आपसे क्या क्या करवाया जाएगा, इसमें क्या है, उम्मीदवारों को पाँच मिनट में डिटेक्शन पूरा करना होगा। इस टंकन के लिए कुल तीस मिनट का समय कंप्यूटर में टाइपिंग के लिए दिया जाएगा। फिर होगा आपका टाइपिंग टेस्ट। सभी पात्र उम्मीदवारों को टाइपिंग टेस्ट में उपस्थित होना आवश्यक है। टाइपिंग टेस्ट हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषा में होगा, लेकिन ये हिंदी में होगा, ध्यान रखना, हिंदी में होगा, इंग्लिश में नहीं होगा। टाइपिंग टेस्ट और कृति देव जीरो वन जीरो या जीरो वन सिक्स फॉन्ट में आयोजित किया जाएगा। ये भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, जीरो वन जीरो या फिर जीरो वन सिक्स फॉन्ट में क्या आयोजित किया जाएगा। अब बात करते हैं टाइपिंग स्पीड। तो टाइपिंग स्पीड वैसे तो इसमें क्या तीस वर्ड पर मिनट आपसे मांगा है, इस पर ध्यान मत देना। तीस वर्ड पर मिनट के हिसाब से क्या आपको टाइप करने हैं हिंदी, जो आपका फॉन्ट होगा कौन सा होगा, टेस्ट कृति देव जीरो वन जीरो या फिर जीरो वन सिक्स। अब बात करते हैं UPPCL ARO syllabus 2020 के बारे में, यानी सिलेबस में कौन कौन से आपसे सब्जेक्ट का आएगा इसमें। तो इसमें आएगा कंप्यूटर आएगा, हिंदी, अंग्रेजी, सामान्य अध्ययन और तार्किक अध्ययन। ये इन सब्जेक्ट से क्या आपके क्वेश्चन है वो पूछे जाएंगे। सबसे पहले बात आती है UPPCL computer knowledge syllabus के बारे में, यानी कंप्यूटर का सिलेबस क्या क्या होगा UPPCL ARO के लिए। तो कंप्यूटर में क्या क्या पूछा जाएगा, ऑपरेटिंग सिस्टम से संबंधित क्वेश्चन होंगे, MS Excel, internet programming, HTML and DHTML, e world, computer network, window, MS Word, various usage of computer. इसके बाद आएगा आपका the introduction of computer and history, PC and system software, advance technology regarding computer, security aspects for PC. तो ये होगा आपका कंप्यूटर। इसमें से आपसे क्या पचास नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, पचास क्वेश्चन। अब बात आती है आपकी जनरल स्टडी की। तो सामान्य अध्ययन में क्या क्या आपसे पूछा जाएगा, History, geography, socio economic development of Uttar Pradesh, knowledge of current events, modern history of India, Indian culture, politics, economy और जियोग्राफी ऑफ इंडिया। तो ये आएगा आपका जनरल स्टडी से संबंधित आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब बारी आती है इंग्लिश की। इंग्लिश में आपसे क्या क्या पूछा जाएगा? Article, comprehension, grammar, unseen passage, vocabulary, error correction, sentence correction, synonyms, antonyms. इसके बाद अगर बात करें tense, cloze test, verb, idiom and phrase, preposition, तो ये आएगा आपका इंग्लिश का पोर्शन। अब बारी आती है आपकी यूपी एआरओ हिंदी सिलेबस क्या होगा आपका, तो इसमें आएंगे बेसिक ग्रामर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपसे, वाक्य सुधार, पर्यायवाची और विलोम शब्द, वाक्य लेखन, मुहावरे और वाक्यांश के लिए एक शब्द, सर्वनाम, संज्ञा, क्रिया और पत्र लिखना और काल। तो ये आपका हिंदी का पोर्शन है। इससे संबंधित आपके डेली चालीस क्वेश्चन की क्लास होती है। अगर आप ज्वाइन करना चाहो तो कर सकते हो। डेली आपको चालीस क्वेश्चन की एक क्विज करवाई जाती है। डेली आपकी क्लास होती है सुबह दस बजे। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो तो कर सकते हो। इंग्लिश की भी क्या है, जो आपका सिलेबस है उसी के अकॉर्डिंग पच्चीस क्वेश्चन की क्लास होती है, वो भी आपको अगर ज्वाइन करनी है तो कर सकते हो। डेली आपकी क्लास लगती है। इसके लिए आपको क्या करना होगा, चैनल को सब्सक्राइब करके आपको बेल आइकन प्रेस कर लेना है। जब भी कोई नया नोटिफिकेशन डाल जाएगा या वीडियो डाल जाएगा आपके पास उसका नोटिफिकेशन आ जाएगा और आप जल्द से जल्द क्या वो वीडियो देख सकोगे। अब बारी आती है आपकी यूपी असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर की सैलरी के बारे में, यानी जो यूपी असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर की सैलरी है वो क्या होगी। तो आपकी मिनिमम सैलरी होगी स्टार्टिंग वो होगी छत्तीस हज़ार आठ सौ रुपये से आपकी शुरू होगी पर मंथ के हिसाब से। और साथ में क्या होगी, इसका जो पे स्केल है वो डिपार्टमेंट के हिसाब से क्या अलग अलग रूल के हिसाब से होता है, तो वो आपको नोटिफिकेशन में ही मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन में आपको क्या नोटिफिकेशन दिया है वहाँ से आप ये जानकारी देख सकते हैं। तो ये तो थी एक छोटी जानकारी यूपी पीसीएल एआरओ भर्ती 2020 का जो सिलेबस है, एग्जाम पैटर्न है, सिलेक्शन प्रोसेस और सैलरी के बारे में एक छोटी जानकारी। आशा करता हूँ मैंने आपको दो जानकारी दी, आपको समझ में आई है और अच्छी लगी। अगर जानकारी अच्छी लगी तो इसे अपने दोस्तों के साथ जरूर करें और इस वीडियो को लाइक भी करें। अगर आप चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में आपको बेल आइकन दिखे इसको प्रेस करना ताकि जब भी कोई नया वीडियो डाला जाए आपके पास उसका नोटिफिकेशन आ जाए और आप जल्द से जल्द क्या है वो क्लास ज्वाइन कर सको। तो आज की जानकारी बस इतना ही, मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।